अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं हमारे मुल्क का नाम क्या है? हम किस मुल्क में रहते हैं? सोचिए सोचिए। हिंदुस्तान। जी हाँ, बिल्कुल सही, हम हिंदुस्तान में रहते हैं। बच्चों, आपने आपके पड़ोस में, अतराफ़ में, आसपास में देखा होगा कि हमारे साथ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, ये मुख्तलिफ़ मज़हब के मानने वाले लोग हमारे साथ रहते हैं और वो उनके मुख्तलिफ़ त्यौहार भी मनाते हैं। जैसे हिंदू लोग उनके त्योहारों में दिवाली का त्यौहार मनाते हैं। इस त्यौहार में आपने देखा होगा कि वो पटाखे जलाते हैं, दिए जलाते हैं, फुलझड़ियाँ जलाते हैं। होली में रंगों से खेलते हैं, एक दूसरे को रंग लगाते हैं। क्रिश्चियन लोग क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं, क्रिसमस ट्री लगाते हैं। इस तरह सिख लोग लोहड़ी का त्यौहार भी मनाते हैं, आपने देखा होगा। हम मुसलमानों के भी दो त्यौहार है, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा। ईद उल फित्र को प्यारे बच्चों रमज़ान की ईद भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसे रमज़ान की ईद? क्योंकि इस ईद से पहले रमज़ान महीने के रोज़े रखे जाते हैं। आपने देखा होगा कि आपके अम्मी, अब्बू, भाई, बहनें, दादा, दादी भी रोज़ा रखते हैं। रोज़े में सूरज निकलने से पहले जो खाना खाते हैं उस खाने का क्या नाम है? उस खाने को हम क्या कहते हैं? उस खाने को हम सहरी कहते हैं। और शाम में रोज़ा खोलते वक्त जो खाना खाते हैं शाम में रोज़ा खोलने के लिए, उसे क्या कहते हैं? उसे हम इफ्तारी कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपकी जमात सुवम के Urdu की दरसी किताब का सबक नंबर बारह पढ़ेंगे, जिसका नाम है इफ्तारी।